Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Ruchika और स्वागत है आप लोगों का Ruchika's makeover में। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। आप लोग सब स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी कामना के साथ आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए अपना एक नया वीडियो। अपने आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Beauty Tips के बारे में। अब जैसे कि शुरू हो गया है Festival season, तो इसमें सभी को दिखना है खूबसूरत, चाहे लेडीज़ हो या जेंट्स। तो आज जो मैं Beauty Tips आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो लेडीज़ और जेंट्स दोनों पे ही काम करेंगे और Festival season में आप खूबसूरत कैसे दिखें इसके बारे में ही हम आज बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो Festival का सीज़न जैसे कि शुरू हो चुका है और अब बहुत ही जल्द दिवाली आने वाली है। ऐसे मौक़ों पर अगर हम खुद पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं दे पाते क्योंकि साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा हो जाती है, फिर शॉपिंग भी है, तो अगर आप लोग भी इसी की तरह की समस्याओं से परेशान हैं तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बस आप मेरे बताए गए इन ब्यूटी हैक्स को Festival season में अपनाएँ और अपनी त्वचा में चार चाँद लगाएँ। तो चलिए हम चलते हैं अपने Beauty Tips की तरफ। ये होम रेमेडीज़ हैं, थोड़ा धीरे काम करती हैं पर काम ज़रूर करती हैं। तो सबसे पहले आप लोग करें गुलाब जल का इस्तेमाल। यदि आप किसी भी त्यौहार से पहले अपने चेहरे पे गुलाब जल का प्रयोग करें तो आपके चेहरे का निखार बढ़ सकता है। इसका इस्तेमाल चेहरे को अच्छी तरह से सफाई करने का काम करता है। तो अगर आप लोग गुलाब जल को एज अ टोनर अपने चेहरे पर इस्तेमाल करते हैं तो आपकी त्वचा का जो टोन है वो अपर हो जाएगा और आपका चेहरा भी अच्छी तरह से साफ होगा और आपके चेहरे का जो निखार है वो बढ़ जाएगा। अब आ गया हमारे पास दूसरा टिप जो है फेशियल स्क्रब का इस्तेमाल करना। अगर आप हफ्ते में दो बार फेशियल स्क्रब का इस्तेमाल करें तो जो ये आपकी स्किन से डेड स्किन को निकालने में मदद करता है, जिससे स्किन का ग्लो बढ़ता है। अगर आप पिसे हुए बादाम को दही में मिलाकर एक स्क्रब जैसा बनाते हैं या संतरे के छिलकों को पीसे, पीस कर पिसे हुए पुदीने के पत्तों के साथ मिश्रण बनाकर चेहरे पर लगाते हैं, तो यहाँ ये मैंने आप लोगों को दो होम स्क्रब बता दिए हैं। एक तो आप लोग बादाम को दही में पीस सकते हैं या फिर आप संतरे के छिलके को पीसकर पुदीना के पत्तों को मिलाकर फेस स्क्रब बना सकते हैं। अगर इन दोनों ही मिश्रणों को आप लोग चेहरे पर लगाते हैं और अपने चेहरे पर स्क्रबिंग करते हैं तो इससे जो है आपके चेहरे की चमक बढ़ सकती है। तीसरा है हमारा ऑयली स्किन के लिए टिप। तो यदि आपकी ऑयली स्किन है तो आपको वैसे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ऑयली स्किन वाले जो हैं उनकी स्किन की देखभाल के लिए अलग से चीज़ें आती हैं। तो यदि आपकी स्किन ऑयली है तो आप सूखे हुए करी पत्तों को फेस पैक में मिलाकर त्वचा पर लगा सकते हैं। रिसर्चेस के अनुसार करी पत्ता त्वचा की चमक बढ़ाने का काम करता है। यदि आपके पास करी पत्ता नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मुल्तानी मिट्टी में गुलाब जल मिलाकर भी अपने चेहरे को सूखने तक लगा सकते हैं और फिर चेहरे को धो लें। यह आपके चेहरे की चमक को तुरंत बढ़ा सकता है। हमको पता ही है, जैसे कि मुल्तानी मिट्टी जो है वो चेहरे पर से एक्स्ट्रा ऑयल हटाने का काम करती है। तो मुल्तानी मिट्टी के पेस्ट में आपको मिलाना है गुलाब जल और एक पैक बना के अपने चेहरे पे लगाना है और सूखने के बाद इसको धो देना है। पैक लगाते वक्त ये ध्यान रखें कि चेहरे पर कोई भी लाइन आए तो ना तो आप मुस्कुराएं ना ही बातें करें और इसे धो जब आप धो देंगे तो आपके चेहरे पर जो है ऑयली स्किन वालों के चेहरे पर चमक बढ़ जाएगी। अब आ गया हमारा एग का मास्क। एग जो है आप जानते ही हैं प्रोटीन का भरपूर स्रोत होता है। साथ ही साथ ये हमारी चेहरे को निखारने में भी बहुत मन कर, मदद करता है। त्वचा पर को अगर आप साफ और चमकदार बनाना चाहते हैं तो आप चेहरे पर अंडे के सफ़ेद भाग को शहद के साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएं, 20 मिनट के लिए लगा के छोड़ दें, बाद में पानी से धो लें। आप चाहें तो शहद में नींबू के रस को मिलाकर भी चेहरे पर लगा सकती हैं। अंडे के सफ़ेद भाग अंडे के सफ़ेद भाग को चेहरे पर रोज़ाना लगाने से त्वचा की झुर्रियाँ जो हैं वो भी कम होती हैं। तो ये एक तरह से एंटी एजिंग का भी काम करता है। और जो अंडे का सफ़ेद भाग होता है मतलब कि एग वाइट, ये चेहरे में कसावट भी लाता है। तो आप अंडे का सफ़ेद भाग मतलब एग वाइट अपने चेहरे पे यूज़ कर सकते हैं। फलों से बना पैक इस्तेमाल करें। फल जो हैं हेल्दी होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, तो फलों का इस्तेमाल भी आप चेहरे पे कर सकती हैं। फल त्वचा के लिए बेहद लाभदायक होते हैं। यदि आप त्वचा पर फलों से बने पैक का इस्तेमाल करेंगी तो त्वचा की चमक दुगनी बढ़ सकती है। आप चाहें तो इन पैकों को घर पर भी बना सकती हैं। ये सब जो मैंने आज आपको बताई ये होम रेमेडीज़ ही हैं। इसके लिए आपको कलर कॉस्मेटिक्स की या कॉस्मेटिक्स की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो घर पे बने पैक के लिए आप सबसे पहले पपीता लेंगे, उसका गूदा बनाएंगे, फिर एक केला लेंगे, उसका भी इसके साथ गूदा बनाएंगे और अंत में आप लोगों को एक सेब लेना है और सेब का गूदा जो है उसे पपीते और केले के गूदे के साथ आपको मिलाना है। इसका एक पेस्ट बन जाएगा। उसके बाद आप या दही या नींबू का रस जो भी आपको कन्वीनियंट लगे उसे मिलाकर एक पेस्ट बना लेंगे। आधे घंटे के लिए चेहरे पे लगा रहने देंगे और सूखने के बाद ताज़े पानी से धो लेंगे। ये पैक आपकी त्वचा को सॉफ्ट और ग्लोइंग बनाता है। तो ये फलों का पैक है जो मैंने आप लोगों को बताया। अब आ जाते हैं हम ड्राई स्किन वालों के लिए। ड्राई स्किन वालों की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, कितना भी मॉइस्चराइज़र लगा लें स्किन ड्राई रहती है और ड्राई स्किन पे जो है एंटी एजिंग की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होती है, एजिंग सबसे पहले आती है। तो यदि आपकी त्वचा ड्राई है तो आप नारियल के तेल में एक चम्मच शहद मिलाकर चेहरे पे 20 मिनट लगाकर छोड़ दें। सूखने के बाद पानी से चेहरे को धो लें। ऐसा करने से आपकी त्वचा बेहद सॉफ्ट और तरोताज़ा लगने लगेगी। चेहरे को धोने के बाद गुलाब जल का इस्तेमाल करना ना भूलें। तो मतलब आपको टोनिंग भी करनी है जब आप चेहरा धो लेंगे तो आपको जो है उस पर गुलाब जल मतलब टोनर का इस्तेमाल भी करना है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं या गलती से भी आ गए हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियोज़ को पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे मिले पहले मिले आपको। और मेरे 300 से भी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, अब तो शायद साढ़े तीन सौ होने वाले हैं, तो आप लोग उन पर एक नज़र ज़रूर मारें। वहाँ पर ब्यूटी से रिलेटेड, पार्लर से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you so much.